नमस्कार भाइयों और बहनों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Junglee Medicine में। हमारे चैनल पर आयुर्वेदिक पेड़ पौधों की जानकारी के साथ आयुर्वेदिक दवाओं की जानकारी, जंगली जड़ी बूटियों की जानकारी और होम्योपैथिक दवाओं की जानकारी के साथ घरेलू नुस्खों के बारे में विस्तार से बताया जाता है। आज की वीडियो में हम आपको गंजे सिर पर दोबारा बाल उगाने वाले बहुत ही चमत्कारी और साधु संतों द्वारा बताए हुए रहस्यमयी नुस्खे के बारे में बताने वाले हैं। इस चमत्कारी तेल को आप अपने घर पर ही बना सकते हैं और इसका इस्तेमाल करके अपने झड़े हुए बालों को दोबारा उगा सकते हैं। साथ ही बालों की काफी सारी समस्याओं को दूर करने वाले इस नुस्खे को आज हम आपको बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा। तो चलिए देखते हैं। आज के समय में गंजेपन की समस्या काफी बढ़ती जा रही है और लोग अपने बालों को गंवाते जा रहे हैं। ऐसे में सभी लोग परेशान हैं कि कोई ऐसा चमत्कारी प्रयोग मिले जिससे हम अपने बालों को दोबारा उगा सकें। मार्केट में काफी तरह के तेल आते हैं और सभी अपना अपना दावा प्रस्तुत कर रहे हैं कि हमारे तेल से बाल दोबारा उग जाएंगे, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पा रहा है। इसलिए लोग हेयर प्लांट करवा रहे हैं, लेकिन हेयर प्लांट के काफी सारे नुकसान भी हैं। तो काफी मेहनत के बाद हमने ये नुस्खा ढूंढ निकाला है और हम आपको आज इसके बारे में बताने वाले हैं। तो इस तेल को बनाने के लिए आपको कुछ चीजों की आवश्यकता होगी। सबसे पहले तो आपको ततैये का छत्ता चाहिए, जिसको बर्री का छत्ता भी बोलते हैं या फिर इसको इंग्लिश में येलो भी बोलते हैं। ये आपको छत्ता बड़ी मुश्किल से मिलेगा, लेकिन मिल जाएगा। यह छत्ता आपको जंगली क्षेत्र में, गांवों के मकानों की छतों पे या फिर किसी पुराने मकान पर लगा हुआ कोने कुचाले में आपको मिल जाएगा। थोड़ा मुश्किल है लेकिन मिल जाता है। हमने भी काफी कोशिश करने के बाद ये छत्ता लेके आए हैं। तो आपको जितने छत्ते मिल जाएं उतने छत्ते आप ले लीजिएगा। उसके बाद आपको एक लोहे की कटोरी या जितने छत्ते आपके पास हैं उन छत्तों को तेल में गर्म करना होता है, इसलिए आपको कढ़ाई या कोई बर्तन चाहिए होगा जिसमें आप इस तेल को बना सकें। तो हमारे पास ये लोहे की कटोरी है और इसमें हम ये सारे छत्ते डाल देते हैं। इसके बाद आपको तीसरी चीज चाहिए और तीसरी चीज जो है आपको वो लेना है पैराशूट ऑयल, यानी कि खोपरे का तेल, वो भी शुद्ध चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे पैराशूट लिया है। पैराशूट लगभग शुद्ध ही होता है। आपको किसी और प्रकार का तेल इस्तेमाल ना करें तो अच्छा है, क्योंकि अधिकतर तेलों में पैराफिन या फिर पेपर ऑयल का मिश्रण होता है जो बालों के लिए हानिकारक है। तो इस कटोरी में हम इस ऑयल को डाल देते हैं। आप अपने छत्तों के अनुसार तेल को ले सकते हैं। यदि आपके पास 10-15 ग्राम छत्ते हैं तो आप 100-150 ग्राम तेल ले सकते हैं। तो हम इस तेल को इस कटोरी में भर देते हैं और ये हमारे छत्ते सारे डूब गए हैं। अब हम इस तेल को गर्म करेंगे और तब तक इसको हम गर्म करेंगे जब तक ये छत्ते जलकर काले ना हो जाएं। तो हमने इसको गैस पे रख दिया है और कुछ देर बाद ये गर्म होने लगेगा। इस तेल को आपको धीमी आंच पर ही पकाना है। गर्म होने के बाद इस तेल में से काफ़ी सारा धुआं निकलता है, तो धुआं निकलने दें और जो आपका बर्री का छत्ता है वो धीरे धीरे काला हो जाएगा।
इसको पूरी तरह जल जाने दें, यानी कि पूरी तरह काला हो जाने दें। तो ये देखिए काफ़ी सारा धुआं निकल रहा है और ये हमारा छत्ता और ये हमारा छत्ता पूरी तरह काला हो चुका है। अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और इस तेल को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के लिए आप किसी बर्तन में पानी डालकर इसको रखकर भी ठंडा कर सकते हैं, वरना आपके पास समय है तो आप इसको यूं ही छोड़ दीजिएगा। अब हमारा तेल बनके पूरी तरह तैयार हो गया है। अब इसको हमको छानना है और किसी बोतल में भर के रखना है। छानने के लिए आप छलनी या किसी कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इस तेल को लगाने का तरीका हम आपको बताने वाले हैं, आप बड़े ध्यान से देखिएगा। इस तेल को आपको सुबह शाम लगाना है और आपको सुबह अपने सर को अच्छी तरह धोकर सुखा लेना है। इसके बाद आप इस तेल को बालों की जड़ों में 10-15 मिनट तक मालिश कीजिए। यदि आप अपने बालों को छोटा-छोटा कटा लेते हैं तो ये तेल लगाने में आपको काफ़ी सुविधा होगी। इसी प्रकार से आपको रात में सोते समय भी थोड़ा सा तेल अपने बालों में लगाना है और 10 से 15 मिनट तक मालिश करना है। ये प्रक्रिया आपको लगभग एक मंथ तक करना है। इसके बाद आपके झड़े हुए बाल यानी कि आपके गंजे सिर पे दोबारा बाल उगने लगेंगे, ऐसा सभी लोग बोलते हैं और कुछ साधु संतों ने भी बताया है। लेकिन हम इसका प्रैक्टिकल करना चाहते हैं और इस तेल को हम ऐसे व्यक्ति के ऊपर लगाएंगे जिसके बाल झड़ चुके हैं। तो ये हमारे एक परिचित हैं और ये मित्र के बाल काफी हद तक झड़ चुके हैं, आप देख लीजिए अच्छे से। एक महीने तक ये इस तेल को लगाएंगे और इनके बाल में क्या रिजल्ट आता है ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। इसके लिए आपको सिर्फ इस वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना है कि क्या हम इस पर नेक्स्ट वीडियो बनाएं या फिर आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ भाई और बहनों, आप हमारे चैनल Junglee Medicine को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के द्वारा मिल पाए और आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। आप हमेशा स्वस्थ रहें, इसी विचार के साथ हम चलते हैं। आपको फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।